Hello friends, a very warm welcome on channel Namokar gaming world. मैं आपकी दोस्त एंड होस्ट नोनी जैन।
और मैं राहुल जैन।
गाइस, आज स्टार्ट करने वाले हैं हम एक स्पेशल सीरीज ट्रेलर ब्रेकडाउन की, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे game Resident Evil 8 Village के बारे में।
तो गाइस, जब से ये ट्रेलर लॉन्च हुआ है तब से सभी लोगों की एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। सब जानना चाहते हैं इस ट्रेलर के बारे में कि किसकी क्या स्टोरी होने वाली है। तो आज इस गेम से कंसर्न हम आपको टेन फैक्ट्स बताएंगे जिन्हें जानने के बाद आपकी क्यूरियोसिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी।
फर्स्ट पॉइंट पर बताना चाहूंगी कि ये गेम एक अल्टीमेट लेवल की हॉरर गेम है जो कि 2016 से डेवलपमेंट में है। ये PS5, Xbox Series X and PC तीनों में ही देखने को मिलेगी एंड मोस्ट प्रोबेबली ये करंट जनरेशन कंसोल्स के लिए नहीं आने वाली।
सेकंड पॉइंट पे दोस्तों हम बताना चाहेंगे कि ये गेम एक फर्स्ट पर्सन पर्सपेक्टिव के हिसाब से बनाई गई है, यानी कि इसमें आपको थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव नहीं मिलेगा। साथ ही इस गेम की जो पूरी स्टोरी है वो विलेज के अराउंड ही रिवॉल्व होगी।
थर्ड पॉइंट में आपकी क्वेरीज का आंसर देना चाहूंगी कि क्या ये गेम रेजिडेंट इविल 7 से कनेक्टेड होगी। तो गाइस बिल्कुल, ये गेम रेजिडेंट इविल 7 का सीक्वल होने वाली है, यानी हमें रेजिडेंट इविल 7 के आगे की ही स्टोरी इसमें देखने को मिलेगी। इसके साथ ही गेम में लगभग टू टू थ्री कैंपेन्स होंगे। इससे आपको समझ में आता ही होगा कि गेम में प्रोटैगनिस्ट भी काफ़ी सारे होने वाले हैं। इसका मतलब आप उसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप कौन से प्लेयर के साथ प्ले करना चाहेंगे।
नेक्स्ट पॉइंट पे दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि क्रिस एंड एथन को इसमें ऐड किया गया है मेन प्रोटैगनिस्ट के रूप में। साथ ही इन फ्यूचर हमें अदर प्लेयर्स भी इसमें देखने को मिलेंगे जिनके बारे में अभी तक रिवील नहीं किया गया।
नेक्स्ट पॉइंट पर बताना चाहूंगी कि आईजीएन के भी लेटेस्ट इंटरव्यू के अकॉर्डिंग गेम में क्रिस से कंसर्न एक ऐसा फैक्ट पता चला है जो बहुत ही अमेजिंग है कि क्रिस इस गेम में एक ह्यूमन बीइंग नहीं होने वाला है। जी हाँ गाइस, क्रिस इसमें half zombie and half human being होने वाला है। मींस ये कहीं एट्रियस से इंस्पायर्ड तो नहीं है जो कि गॉड ऑफ वॉर में half god and half giant था।
इसी के साथ दोस्तों हम बताना चाहेंगे कि इस गेम में एक कंसेप्ट और इम्प्लीमेंट किया गया है कि ज़ॉम्बी बहुत ज़्यादा पावरफुल होंगे और जो दिन में कमज़ोर होंगे। जैसे कि आपने काफ़ी Indian movies and horror movies में देखा भी होगा कि ये कंसेप्ट दिखाया जाता है कि दिन में जो भूतों की शक्तियां हैं वो काम नहीं करती उतनी जितनी रात को करती हैं। तो उस तरह का कंसेप्ट आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा।
तो गाइस आप समझ ही गए होंगे कि गेम में डे एंड नाइट सिस्टम को इम्प्लीमेंट करने के साथ साथ इसमें अदर वेदर्स को भी प्रायोरिटी दी गई है। साथ ही अगर आप गेम को हाईएस्ट डिफिकल्टी पर खेलेंगे तो आप देखेंगे कि नाइट बहुत जल्दी जल्दी होगी और डे काफ़ी लेट होगा।
नेक्स्ट पॉइंट पे दोस्तों मैं एक ऐसा सस्पेंस रिवील करने वाला हूं जिसे जानकर आप भी सरप्राइज रह जाएंगे। और आपने जो लास्ट में वुल्फ देखा होगा ट्रेलर में, तो आपको मैं बताना चाहूँगा ये और कोई नहीं, ये क्रिस ही है। अगर आप दोनों की फ़ोटो को एक साथ कंपेयर करके देखेंगे तो आप खुद भी ये चीज़ गैस कर पाएंगे।
Guys, previous Resident Evil games के ट्रेंड्स के अकॉर्डिंग ही इसका कैंपेन भी लगभग 15 टू 16 आवर्स का होने वाला है, जिसमें काफ़ी connections previous Resident Evil games से भी होंगे। डेवलपर्स ने कंफर्म किया है कि इस गेम का नेक्स्ट गेम प्ले या फिर इसका ट्रेलर जुलाई के एंड तक कभी भी रिलीज हो सकता है। I think आप लोग भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे इसका नेक्स्ट ट्रेलर या गेम प्ले देखने के लिए।
और जाते जाते दोस्तों हम बताना चाहेंगे कि जैसे कि आपको पता ही कि ये गेम नेक्स्ट जेन कंसोल के लिए रिलीज होगी, तो इसका जो गेम का साइज़ है वो भी बहुत ज़्यादा होने वाला है, तो जिसे आप लगा सकते हैं कि अराउंड 200 जीबी कंपनी क्लेम कर रही है। इसी के साथ साथ ये गेम अप टू 8 के ग्राफिक्स को सपोर्ट करेगी और इसमें आपको मल्टीप्लेयर भी देखने को मिलेगा। तो कैसे लगे आपको हमारे इस गेम से रिलेटेड फैक्ट्स, तो फटाफट से कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही ये भी कमेंट कीजिएगा कि नेक्स्ट ट्रेलर का ब्रेकडाउन आप कौन सी गेम का चाहते हैं।
गाइस बात करें गेम की रिलीज डेट की तो ये मोस्ट प्रोबेबली 2021 के फर्स्ट क्वार्टर तक रिलीज हो जाएगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रेलर ब्रेकडाउन के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.